झारखंड TerrorFunding मामले पर एनआईए से जवाब मांगा है हाईकोर्ट ने और SonuAgarwal समेत तीन लोगों पर सुनवाई होगी। आपको बता दें कि आधुनिक पावर के एमडी महेश अग्रवाल और Ajay सिंह भी शामिल होंगे। एनआईए कोर्ट ने तीनों पर चार्ज फ्रेम किया है। डिस्चार्ज पिटीशन को भी खारिज कर दिया गया है। एनआईए कोर्ट में चल रहे ट्रायल पर रोक लगाने की याचिका दायर की गई है। आपको बता दें कि ये आ, SonuAgarwal समेत तीन लोगों पर सुनवाई 28 अगस्त को होगी। हमारे साथ लाइव सेवन के स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंस अभिषेक सिन्हा जुड़े जुड़े हैं जुड़ेंगे, जिस पर इस इन विषयों पर हम बातचीत करेंगे। SonuAgarwal समेत तीन लोगों पर सुनवाई जो है 28 अगस्त को होगी। हाईकोर्ट ने TerrorFunding मामले पर एनआईए से जवाब मांगा है। ये एक तरह से कहा जाए कि बड़ी खबर है, जहां नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी एनआईए की एनआईए ने 28 अगस्त को SonuAgarwal समेत तीन लोगों पर सुनवाई 28 अगस्त को होगी। हाईकोर्ट ने TerrorFunding मामले पर एनआईए से जवाब मांगा है। हमारे साथ न्यूज रूम से लाइव सेवन के स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट अभिषेक सिन्हा जुड़ चुके हैं। अभिषेक जी, जिस तरह से ये मामला काफी दिनों से चला आ रहा है और अब 28 अगस्त को इस मामले की जो सुनवाई होगी, क्या है ये, कुछ अपडेट भी है इसमें? जी
अनिल, ये बहुत गंभीर मामला माना जा सकता है।
जी
इस मामले के दो पहलू हैं। सबसे पहले तो हम अपने दर्शकों को ये बताएं कि TerrorFunding होता क्या है और उसके बाद मैं आज की मूल खबर बताऊंगा कि आज की खबर क्या है। TerrorFunding दरअसल नक्सलियों, उग्रवादियों को आर्थिक सहायता प्रदान करने के मामले में दर्ज की शिकायत है, का आरोप है। TerrorFunding का जो आरोप लगा है व्यवसायियों पर, वो इस मामले में है कि इन व्यवसायियों ने अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए टंडवा, चतरा के टंडवा स्थित मगध और आम्रपाली में ट्रांसपोर्टर का काम करने वाले लोग और वहां से कोयला का डीओ लगाने वाले लोगों ने लेवी के रूप में नक्सली संगठनों को, टीपीसी को, एमसीसी को, पीएलएफआई को भारी तादाद में पैसे दिए हैं, जिनसे ये नक्सल संगठन मजबूत हो गए हैं। ये आज अत्याधुनिक संसाधनों, अत्याधुनिक हथियारों से लैस हो गए हैं। इनके पास करोड़ों अरबों की प्रॉपर्टी हो गई है। यहां तक कि नक्सल कमांडर अब शहरों में घर बना रहे हैं, जमीन खरीद रहे हैं। आप समझ सकते हैं कि और ये TerrorFunding, ये लेवी का पैसा सिर्फ इसलिए दिया गया ताकि लाखों रुपए खर्च कर कर ये व्यवसायी करोड़ों का मुनाफा कमा सके अनिल, करोड़ों रुपए का ट्रांजैक्शन कर सकें।
हम्म
ये इन्होंने और इन्होंने कोर्ट को यह भी बताया पहले कि ये खुद बेबस है, ये परेशान है क्योंकि इन्हें काम करने के लिए दहशत के साय में रहना पड़ता है। लेकिन वहां कई ऐसे व्यवसायी हैं जो अपना काम करते हैं, उन पर आरोप क्यों नहीं लगे, ये भी जांच का विषय है कि एनआईए के राडार पर आखिर ये इतने ही व्यवसायी क्यों आए जिनका नाम सीधे सीधे नक्सली संगठनों के साथ जोड़ा गया कि इन्होंने नक्सली संगठनों को पैसा दिया है, भारी तादाद में पैसा दिया है, जिससे नक्सली संगठन काफी मजबूत हो गए हैं। ये आरोप हम नहीं लगाए, ये एनआईए की चार्जशीट में ये आरोप है।
और जो उसमें पहला नाम आता है वो SonuAgarwal का नाम आता है।
हम्म।
SonuAgarwal मूल रूप से बंगाल का रहने वाला कारोबारी है, काफी चर्चित कारोबारी है और झारखंड की राजनीति में भी SonuAgarwal का नाम काफी चर्चा में रहा है।
जी।
अभी कुछ दिनों पूर्व ही हाईकोर्ट के अधिवक्ता राजीव कुमार को रिश्वत देकर फंसाया फंसाने का एक मामला सामने आया था। राजीव कुमार अभी जमानत पर हैं। उस मामले में भी SonuAgarwal का नाम सामने आया था। अब मैं आपको इसका दूसरा पहलू बता दूं कि एनआईए कोर्ट में यह मामला चल रहा है। एनआईए कोर्ट ने चार्जशीट दायर किया SonuAgarwal के खिलाफ। आधुनिक पावर एक बहुत बड़ी कंपनी है, उसके एमडी महेश अग्रवाल के खिलाफ और अजय कुमार सिंह के खिलाफ, इन तीनों के खिलाफ चार्जशीट दायर किया गया एनआईए कोर्ट में। एनआईए कोर्ट ने चार्ज फ्रेम किया और चार्ज फ्रेम करने के बाद इनका डिस्चार्ज पिटीशन खारिज कर दिया, जिसके, जिसके बाद इन लोगों ने हाईकोर्ट में अपील की कि इनका, इन पर जो एनआईए कोर्ट में ट्रायल चल रहा है उस पर रोक लगा दी जाए।
हम्म। हम्म।
इस मामले में हाईकोर्ट में आज सुनवाई हुई। हाईकोर्ट ने एनआईए से जवाब मांगा, तब एनआईए ने इस मामले में वक्त मांगा और 28 अगस्त को इस मामले की <coughs> अगली सुनवाई होगी। लेकिन यहां जो मूल रूप से ध्यान देने वाली बात यह है कि इस तरह के व्यवसायी अगर लाखों करोड़ों रुपए लेवी के रूप में देते हैं तो नक्सली संगठन तो मजबूत होंगे ही।
जी। हम्म।
अनिल,
हाँ, अभिषेक, ये ये भी ये भी बताइए कि जिस तरह से ए, ए, बड़े एक तरह से कारोबारी हैं और ये किस तरह नक्सलियों को आ, सपोर्ट करते हैं और इसके एवज में इनको क्या फायदा होता है, ये कहां तक फायदा उठाते हैं और नक्सलियों का किस तरह से आ, ये सपोर्ट करते हैं? जी।
गंभीर सवाल पूछा आपने। दरअसल होता यह है अनिल कि ट्रांसपोर्टेशन के काम के लिए जब गाड़ियां नक्सल इलाकों से गुजरती हैं तो वहां से शांति से गाड़ी गुजारने के लिए ये व्यवसायी नक्सलियों को लेवी के रूप में भारी रकम देते हैं।
हम्म।
उसे दहशत के नाम पे कहें या रिश्वतखोरी कहें, जो बड़े अधिकारियों को रिश्वत देकर काम कराने का तरीका बताएं।
हम्म।
लेकिन इसके पीछे की सच्चाई यह है कि ये व्यवसायी नक्सलों, नक्सलियों की दहशत दिखाकर <coughs> काफी कम रेट कोट कर कर ट्रांसपोर्टेशन का काम उठाते हैं और आ, कोयला कंपनियों की मजबूरी हो जाती है कि इन व्यवसायियों से कोल ट्रांसपोर्टिंग करवाई जाए, नहीं तो दूसरा कोई कोल ट्रांसपोर्टर, चूंकि इनको नक्सल का संरक्षण रहता है, इसीलिए दूसरा कोई कोल ट्रांसपोर्टर उस काम को लेना ही नहीं चाहता।
जी।
सीधे सीधे करोड़ों का खेला है अनिल, और इस मामले में कई बार एनआईए का, एनआईए की रेड कई जगह पड़ चुकी है और कई लोग फंस चुके हैं।
जी चलिए, तमाम बातचीत के लिए आपका शुक्रिया। हमारे साथ लाइव सेवन इसके स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंस अभिषेक सिन्हा जुड़े, जिन्होंने कई अहम बातें की हैं, जिसमें आपको ये भी बता दें कि SonuAgarwal समेत तीन पर सुनवाई 28 अगस्त को होगी। ये काफ़ी ये अहम जो है ये सवाल था, जिसमें एनआईए से कोर्ट हाई कोर्ट ने जवाब भी मांगा है और हाई कोर्ट ने TerrorFunding मामले पर एनआईए से जवाब मांगा। आधुनिक पावर के एमडी महेश अग्रवाल, Ajay सिंह भी इसमें शामिल हैं और एनआईए कोर्ट ने तीनों पर चार्ज फ्रेम किया है।